और आज है 14 मार्च और सुबह सुबह आप सोच रहे हैं कि कहा हम लोग निकल चुके और तो बता देना चाहता हूं कि आज हम लोग जा रहे हैं एक गाउं से कुछ दूर पर एक खेत है और वहां पर हर सब्जियों का पौधा हुगाय जाता है और वहीं पर जा रहे हैं और रा जो कि हमारे गाओं का यह है तो पौधा उसी को लेना है और चल दिये हैं खेतों की तरफ और खेत मतलब अभी यहां से मुस्किल से आदा किलोमेटर दूर पड़ता है गाओं से तो अभी दिखिए इधर का कुछ लोकेशन तो हमने वीडियो को बीच में बहुत कट किया है और आस्ते में हमने काफी जोय करते हुए जा रहे थे और देखिए अब सुबा का टाइम है तो सभी लोग खेतों में भी लगे हुए थे और जश्ट आगे जाते हुए यहां पर सभी पातगोवी का जो खेती है यह तो पूरा पातगोवी लग गया था और यह गोभी का है और इसके आगे है पातगोवी का खेती तो हमारा परदी भै बोला था कि इतना अच्छा पातगोवी नीचे लग रहा है जैसे रग़ाए की गुलाब है और गुलाब कुछ इसी तरह से मतलब फूलाता है तो काफी अच्छा लगता है और देखिए सभी पातगोवी जैसे लग बन फॉलाब है और बहुत सारा यहां पर वया गया था और जस्ट यह जो फसल है तो रोड हाईवी रोड के बिलकुल बगल में यह है और हम लोग जश्ट आगे इसके गये तो यहां पर सभी खेती पोधे की जो सबजी आं की पाधे होती है वो लेना था है में मर्चे की तो यहाँ पर बस मर्चे का ही हम लोग को चाहिए था और मर्चा था भी तो यहाँ पर एक बाबा रहते हैं और हर्दम से यहाँ फसल लगाते हैं और छोटे-छोटे परदीब को लगबाग लगबाग 200 पौधे मिल गए तो अभी चलिए देखते हैं और जगाओ को हमने काफी इंज्वाई किया और देखिए वमें तुब काफी अच्छा लग रहा है आपको कैसा लग रहा है यहां की लोकेशन आप एक कॉमेंट में बता सकते हैं यहां पीछे यहां पर सीम टावर होगा और और काफी अच्छा लोकेशन था पीछे काफी अच्छा आपको दिख रहा होगा पूरे अच्छी तरह से भूब हाँ कोजए इस्टोर उतना है को एक अच्छे में 25 पहुता है और वैसे खुलता लेंगे तो 10 रुपय क्या 10-12 पेड़ मिल जाएगा पीछे देखिए बाबा उखार रहे हैं अभी उसी मर्चे के पेड़ को किसी को लेने आये थे बस आपको ये वीडियो थोड़ा भी अच्छा लगे तो चैनल पर नहीं है तो सब्सक्राइब झाल को टू चैनल पर नहीं है